हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, एक बार फिर से चलेंगे हम हमारे W3Schools के ऊपर और हम कर रहे हैं SQL. SQL में MySQL functions हम कर रहे हैं। MySQL string functions already हम कवर कर चुके हैं और अभी हम कर रहे हैं MySQL numeric functions और इसी लाइन में कवर करते करते हम पहुंच चुके हैं डिव फंक्शन तक। आज अभी हमें करना है EXP function क्या होता है, my X, MySQL EXP function क्या है, एक बार इसको डिटेल में देखते हैं, डेफिनेशन देखते हैं। The EXP function returns E raised to the power of specified number. Means हमें क्या रिटर्न करेगा कि ई की पावर में जो भी हम क्या नंबर लिखेंगे उसकी वैल्यू को क्या करेगा, ये रिटर्न करेगा। और ई की वैल्यू हमें पता है कांस्टेंट है होता है ये, और इसकी वैल्यू है 2.718281 अप्रोक्स, ठीक है। और यही हम क्या करेंगे, इसकी पावर में जो भी वैल्यू आएगा उसको क्या कर रहा है ये EXP function return करके दे रहा है। सिंटेक्स देखते हैं, ज़्यादा क्लियर होगा। EXP parenthesis start, बीच में नंबर लिखेंगे, पैरेंथेसिस क्लोज, ठीक है। ये EXP function का क्या है, सिंटेक्स है। पैरामीटर्स वैल्यूज देखिए, यहाँ पे हमें क्या करना है, नंबर पास करना है जो कि रिक्वायर्ड होगा, और जिस मतलब जितनी जिसकी पावर हमें निकालनी है, मीन्स जितनी पावर बतानी है, मतलब जैसे ई की पावर कितना, तो यहाँ पे वो नंबर बताना है कि कितनी पावर हमें यूज करनी है, ठीक है। और इसका एग्जांपल देखते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। ये देखो, ये ई की पावर 1 लिया है इसने, तो मीन्स वैसे जनरली क्या है, मीन्स देखो ये 2.71 की पावर 1 को सॉल्व करके ये आंसर बताएगा, ठीक है। तो मीन्स हमारा वही था जो, अ, कांस्टेंट है 2.7 समथिंग, क्योंकि ये बिल्कुल वही है सेम एज it is की पावर 1 हो गई। अगर इसी की पावर हम क्या करते हैं 2 करते हैं, तो मीन्स ई की power, E means 2 point something की पावर 2 हमें चाहिए। और अलग से इसको मैं यहाँ पे सिस्टम के कैलकुलेटर में भी आपको दिखा देता हूँ, जो हम ये ई फंक्शन यूज़ करते हैं, ये वाला भी होता है, और जनरली जो हमारी एक्चुअल वैल्यू है उसके साथ करके देख लेते हैं। 2.718 ये है हमारी इसकी पावर, और पावर के लिए हम यूज़ करते हैं, आ, ये वाला, और हमें पावर में चाहिए, जैसे हमने ये लिया था फंक्शन 2 लिया था, और इसके बाद 2 करके देखते हैं, तो हमारा ये देखो, तो ये पावर ले रहा है, ठीक है। मीन्स ये नंबर की पावर में कितना लेना है, तो EXP जितना पावर में नंबर लेना है, और ई की बाय डिफॉल्ट ये वैल्यू उठा रहा है, तो ये बिल्कुल लगभग सेम है नंबर 7.38 पॉइंट, ठीक है। तो यही क्या था हमारा EXP function. Next video में हम करेंगे फ्लोर फंक्शन। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।